आज अबने बात करेंगे इंशुलेशन के बारे में ठीक है देखो इंशुलेशन के बारे में एक द्यान में रखना कि इंशुलेशन होता क्या है कि अगुंदिंव को बोलेंगे विदूत रोधन नाम से बता चला इन दूर दलं यानिकी विदूत का जो रोध परकड़ेगा विदू के मारग में या विदूत का जो विरोध करेगा विदूतरुती परदारत होगा इंसुलेटिंग मेटीरियल होगा पहले चीज तो द्यान रहना अब तुम्हारे पास महां लेते हैं के जो केबल तुम्हारे जहां तक तुम्हारा हाथ पहुंच सकता है या जिन केबलों को तुम लोग परिपत में यूज करोगे अगर वहां तक तुम्हारा बोड़ी टाच हो सकती है तो वहां उसका इंसुलेशन जरूरी है या अगर दो केबले चल रही है और उन दोनों के जैसे डबल कोर केबल है तुम्हारे पास ठीक है अगर इनको तुमने एंट कर रख रखा तभी रख सकते हो जब इसके पर अगर मैं नॉर्मल बात करूं तो इंसुलेशन एक चलग मेटीरियल होता है जो उस चलग को विदूतरोधन परदान करने का काम करेगा यहनी कि उसको विदूतरोधी करेगा समझे महीं बत तो ध्यान से सुनों कि इंसुलेशन का अगर मतलब समझे तो क्या होगा कोई भी कं इंसुलेशन हों चालग जोगा है कि एक चालग पर के ऐग चालग क्या की फ परत कोई भी कंदक्टर होगा उसके ओपर तुमने इंसुलेशन कर दिया वो तुमारा कौन सहुझेगा वो उसके उपर एच अलक परत मना दी वो क्या हो जेगी अब सोच के मेरे को बता इंशलेशन काम क्या करेगा पहले जीज तो द्यान में रणाट चालक को क्या करेगा शोट होने से क्यों क्या करता है बचाता है कि दूसरा गाम क्या होगा कि जो ओपरेटर को डवीयद्स कर जटकों से क्या करेगा ब्रचालक अंदिग अंदर operator को तो परचाल्य को क्या करते हैं ड़न जटकों से क्या करता है दो रुख्या प्रदान के लिए के तीसरा काम करेगा वे काम को रहता कि अगर इसकी बोड़ी किसी चालक भागे संपरक में अगे तो भाद को क्या करते हैं तो यह तो था तो तो था तुम्हारा इंचोलेशन अब इनदी कि कि आ कर दोगे ऐसा नहीं हो गाँ अब तुम्हारा पेपर ओगा तुम्हारे को तुम्हारे के दर कोई डोल होगा तब ही तुम्हारे का सेलेक्शन होगा इंदिया इंगली चाने चीए मैं थानी चीए कुछ ना कुछ तो गई सिस्टम तभी तुन्होंने पेपर में चार सब्जेक्ट रखें अब यहां से एक सवाल बनते हैं कि इंसुलेटिंग मेटीरियल में क्या-क्या गुण होने आवशक है कि बता दो कौन कौन से चीए विदुत रोधी परदार्थों के में को तो पहला तो सबसे जो इंपोर्टेंट चीज है कि अपने यूज क्या करने इंसुलेशन परदान करने के लिए इंसुलेशन परदान करोगे उसकी जो इंसुलेशन परतिरोद एक्टेंथ होगा डाई लेक्टरि श्रेंथ होगी वो क्या होने चीह सबति तो ध्यान में रहना क्या होना है टैवह टैव्याक्त्रिक कि हमख़ेगा डाई एलेक्ट्रिस फ्performत किसले माइपन करते हो कि के क्लो वर्डव ने पर ती अमर्म दूसरा तुम्हारे पास क्या होना चीए उच विदूत रोधन चमता और विदूत रोधन चमता का मतलब उसका रजिस्टन जादा होना चीए डाइलेक्ट्री श्टेंद का मतलब तो यह होता है कि वो वोल्टेज को सेन कितना कर सकते हैं कि म्म पर्त वोल्टेज को सहन कर सकते हैं उसकी यह सब टरी इस ज्यद्र होती है ऑन्येसी यह मिललेशन परतिओं चूर्ड परकधार्त की वह है वोटता सहन करने कि वहा दिख्तम चकती जिसने उपर वो भंजीत हो जाता चलंग भन जाताथ। अब मेरे को बता दो कि इंशुलेशन परती रोद जो का वो कितना होना चीए कि एक मेगाम कम से कम होना चीए तीसरी ध्यार में रखना कि इसके अंदर क्या होना चीए नमी रोधी वैं अमल निदी है यनि की इसके वपर अमल का छार का अवक्ट नहीं होना चीए अगर अगर माई वह को इसके उपर अमल गिरया अमल कर poo और वह उपर वाले इंसुलेशन को जला दMoon ये जला देते हैं जा दिया इसका मतलब तो तो उन्हारा जो काम था नहीं तो यह इनके अंदर क्या होना चीए तो डाइलेक्ट्रिस ज्यादा होना चीए फिर देखो बात आती है कि जो तुमारा इंशुलेशन जो है यह पर्तिरोद होगा इसका तुम लोग काम गया गरोगे मेजरमेंट करते हो मापन किस मेटर की साहिता से करते हैं अब यह होगा अब जहां से सुना जो तो हर लाइन एक सवाल है अब बात आती है मापन की मापन के लिए अपने जो मेटर यूज गरते उसका नाम किया है है यह सवाड डिब्लॉ belief यह यह चाहिए मापन के लिए जो तुमारे को सपलाई चाहिए वहाड़ा göz है डिसी हाइवाल्टेज या लो क्योंकि ध्यान में रखना कि अगर किसी केबल की उपर लिखा जार वोल्ट यह जार वोल्ट पता किस का यह इस इंसिलेशन की चंदता है इसके उपर देखना लिखा होगा यह जो लिखा होता है यह वोल्टेज का एक तौ ध्यान में रखना जो तुम्मारी 1000 व्लट है पटेंद ऑगा इसका मतलब इसका इंशलेशन सेह नहीं कर सकते तो सोच के देखूंँ यह वोल्ट जद्हों है अगर तुम लोग इंशलेशन की जांच करो गे तो यह कंड़क्टर होता है इसे मेगर की साहिता से जब तुमनों जांच करोगे और इसके अंदर ऐसा होगा ठीक है तो यह तुम्हारा क्या हो जाएगा चाल लग और यह जो भाग हो जाएगा यह इसका इंशुलेशन अब मेगर के दो ट्रमिनल लोगे तो लोगा रही होगा इसको तुम लोगा लगाऊगे तुमनों यहां लगाओगे अब इस वारे इंशुलेशन की छमता ज्यादा होगी तुम्हारी मान लेठ आतनी वीडियु कर तुमने पांसो वोल्ट का यूज कि तो इसका मतलब रुए कि में तो तुम 500 वोल्ट तक पर इसकी छमता जा रहा ह तो वह दारा का प्रवा करे गए नहीं है इसलिए ज्यान में रखना मेंगर की चमता हमेशा लगबग दो गुणी लेंगे के मिल की चमता का सवाल पूछा गया था आरवी जई के अंदर लोको पालेट के अदर एक केबल की जंता साड़ेचेसो वल्ट देदी मेंगर की या पूर्ती वल्टेज पूछी दिशन देगा वरना उसका पैमाना अनत ही मिलेगा अगर मेंगर की वल्टेज जैसे माल लेते हैं अजार अजार से ज्यादा अपनोंने पंद्रा सो लेनी पंद्रा सो लेंगे ना तब यह जो भाग रहा इस इंचुलेशन कमजोर होगा यह इंचुलेशन क्या होगा कमजोर होगा तब यहां इस चालक से यहां से धारा तब इ अभी सवाल बाग से यए हां से धारा का जो क्या हो जाएगा फ्लो सफॉह सबनेक्पेगर सब्सक्राइब कि यह सवाल आया था तुम्हारे एन अमर्सी जो वह था पेपर चौदार पंदरार मार्च को वह था दोजार सब्सक्राइब तो सप्लाइब उसमें यह सवाल था कि इंसुलेशन की जाज कि सप्लाइब पर की जाती है है कि जरुणना डिसि जोगी चैब दी सी पर और ऊचल वोल्टेज है धिसी ध्यान में रखना यहां बात किरेंगे मैकर की चमता मैकर की वॉल्टेज रेटिंग क्या लेंगे तो लग बग्या लेंगे दो हो इन्टू के बल्ट की वोल्टेज ऑफिर द्यान में रखना की केबल जोगा के बलगी जो वोल्टेज रेटिंग होती है जिसे मैंने लिखा यहां पर 1100 थो यहां यह वोल्टेज गोंड शोगी का maximum value होता है जहान में रखना कभी भी breakdown voltage होती है नहीं हमेशा maximum होती है डायोड की breakdown voltage या peak inverse voltage पीक का मतलब भी क्याता है सिकर कैपसिटर की उपर लिख होती है वह भी maximum होती है जिस पर वो काम करते हैं जैसे इसके उपर 250 है यह operating voltage होती होती है यह थोड़ा सा द्याग में रखेंगे मापन कर दिया तुमने अब दिमाग में बात सोचों कि मेगर मेटर जो का मेजर्मेंट करेगा वो कितने पर करेगा 500 मेगा मापेगा ना कम से कम या एक रिजिस्टेंस होगा उसका इंसुलेशन परतिरों तो कम से कम कितना होना चाहिए एक मेगा हूं यह बात कहां लिखी गई है इंडियन इलेक्ट्रेशिटी रूल एक सट वन के अंदर यह बात लिखी है कि क्या बात लिखी है कि इंसुलेशन परतिरोद नियून तर्म कितना होना चाहिए एक मेगा ओम होना चाहिए ठीक है दिन्ली मेटर 18 तरीवड़ा पेपर देखना 2020 को और पेपर में बहुत पेपर में अभी जो पीएचिदी का पेपर वाता बीस तरीकों वीस महीं को उसका भी देखना उसके अंदर भी सवाल त अब बात करेंगे इंचुलेशन परतिरोद की गढ़ना कि तुम्हारा जो इंचुलेशन का जो रिजिस्टेंस उसका गढ़ना जब अपने करेंगे तो किस तरीके से करेंगे एक चीज मेरे को बता दो पहला फार्मला जो बढ़ेंगा वो आएगा सप्लाई वोल्टेज बटा में आएगा तुम्हारा लिकेज क्योंकि आर जो हता है वी बटा में आई तो होता है लिकिन यह धाराग पता कौन सी लेंगे जो उस मैं så Misoolation में से गुज़ा रही है कि इस गुजरीत और इन्सुलेशन में इसांग उसको कों सी दारा भालोगे जहेस के मैक्रों अब द्यानन। और इलेक्ट्रिसिटी रूल है रूल नंबर यह तुम्हारा है फोर्टी नाइन इस फोर्टी नाइन रूल के नुशार जो लिकेज करेंट होगा वो एक बटा में 5000 होगा फुल लोड करेंट का ठीक ही होगा और ध्यान में रखना अगर कोई भी उपवोग करता अपने अगर 48 घंटे के अंदर यह काम नहीं करते इस लिकेज दोस्को धूर नहीं करते तो कंपनी को यह दिखार है कि वो अपना सप्लाई करेक्शन काट से यह 48 घंटे वाला इन याद रहेंगा दो दिन का तो सप्लाई वोल्डेस फार्मला उपर वे सही आएगा लिकेज ग्रंट क्या लिखेंगे एक बटा में पांच जार एक बटा पांच जार तो बटे वाला पांच जला जाएगा एक चीज में लिखना बोली अब भी बताऊंगा और यह जो लिखाए ना पूर्ण बाहर दारा वो कहां जाएगी को पूर्ण भार अगर इसको में गाउम के अंदर लिखना तो इसकी घात लगाएंगे माइनस की इच्छा है में गाउम कि इस चीज को में चेंज करना है तो इसको में चेंज करना है तो बढ़ार से क्या दसकी बाद से क्या देंगे भाग कि पावर चाहां चली जाएगी उपर लेकर जाएगी तो माइनस की होगी ना इस पांचो ग्राम है किलो में जेंज करना है किसे बाग देंगे अजार से बाग देदो या इसको गुणा में माइनस तीन लगा दो बात तो एक है अगला देखो अगला इसका फार्मला बनेगा तुम्हारा वह गौंड सावगा वह आएगा पचास बटायागा उप भोग विंदू की यह सवाल बहुत पेपरों में बहुत पेपरों में बहुत ज़्यादा पेपरों में आगा सवाल देता है कि इंशुलेशन बरतिलोद की घंणा की जाती है वह खाली से सलेस्ट देखे देता है आगे वह विंदू नीचे बीस पतास दस बीसे से कर उच लिए तो पतास बटा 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 बटाव विंदो की संक्या ठीक है वोग विंदू जैसे तुम्हारे स्वी शो कि इंशुलेशन बरतिलोद निकालने जो सबसे ज़्यादे काम गया है कि इंशुलेशन बरतिलोद आर बराबर होगा तुम्हारा रो टू पाई ल लोग और टू बटा में अब यहां तुम्हारे को एक बात दिमाग में आ रही है रो तो उसकी परतिलोद देखता हो कि उसकी इंशुलेशन की है है कि इंशुलेशन बरतिलोद लंबाई के रहा टा होगा इसका सवाल अभी जवने से इसकाहिसा ही सवाल तुम्हारे उसके अंदर रहे हлись देखेंस समुए और इसके आप आप आए गी आर टू क्या का किया होगा नहीं कि इस यह पास का नोगां आप यह तो यह तो है उस ताल्य की तिर जा है बने इंसिलेशन 당시 जो जो होगी वो ध्यान में रखना यह वह सारा जो बिशीन से लोग के रूप में गट रहे हैं अब यहां से ज्यान में रहना क्या होगा कि जब तुम्हारा इंस में रजिस्टेंश होता है वह शिद्रानी कट brush रहका शरक गतांकी लूप की मनें मतलब कि जैसे ध्यार एक में हां एंसे माल आले तुम्हारा तुम्हारी जैसे माल एक हजार सो किलोमेटर की लंबाई पर इसको सिधा करेंगे कि लंबाई तुम ने अगर मालो तो इसका पांच वाइसा कर दिया तो इसका पांच में बढ़ जाएगा लेकिन वास्तम में जब इसकी केलिकुलेशन जब अपने देखते हैं तो उस कंडिशन में क्या होता है कि जिससे माले क्ल eran इंड़े जार पर ये 5 किलोमेह या 5 मेजम है सो किलोमेटर पर माल ले थे 5 मेजम ने गाम कि इसकी लंबाई करदी 20 कि तुमने यहां तो 5 मेजम होना तो 25 मेजम था न लंबाई बढ़ाएगे तो ग्टायेंगे तो इंसलेशन बढ़ बढ़ेगा लंबाई sauce से 20 कर थी पांच गुणा कम कर दी इसंजा फिलयलेश्न पांच यह बठेगा अब यहाँ देखो यह वास्ता में तो प्रतिलोद क्या होता है ज्यादा गटता है बाज में देले कम गटते कंटता है उसको मोनते है कि तो इसका वक्तर हो चनल करता है जैसे तुमने उसमें बड़ा धन इसके अंदर south हुआ कि पहला जो टाइम कोंश्टर अब होता है उसमें 13.2 परसेंट होता है कि फिर अगला ताइम आगी को सब्सक्रार चेहीं हो लोगता तो यह सवाल सवाल आया था इंसुलेशन परतिरोद होगा लंबाई बढ़ने पर गटने पर चर्गतांकी रूप से बढ़ेगा और गटेगा यह धोड़ा सा ज्यान में रखना लोग की फोरम के अंदर लोग की फोरम का मतलब हो जाएगा कि पेले कोई चीज होगी फिर बचा निकालकर उसमें जोड़ा गटाया जाता है जैसे तुमने उसमें किया था तो यह थोड़ा सा द्यान में रखेंगे किसके अंदर इसके अंदर वह सवाल थोड़ा सा द्यान में रखना है और अगर सवाल कभी भी आ जाना तो सवाल को तो उसी तरीके से करेंगे अपने जैस जैसे यह ना यह यह आर्वन तो इसका कुद का है और यह आर्टू जोगा ना इसके बाहर जो इंशुलेशन वगएरा जितना भी तुमने जो कर रखा जोगा आडमेंट वो है वो सारा साथ आएगा इंशुलेशन दे दिया या कोई बेंडिंग आर्वेंग दिखादी तो इसलेशन इसलेशन यह वो कुछ तरक की तिर जाओगी और आर्टू जब लेंगे ना इसकी यह बाहरी तिर जाओगी जिसमें इसका चालक का भी आजाएगा और इसका इंशुलेशन जो तुमने प्रदान के वह आजाएगा तो नों का जोड रहे हैं पर शूलवाड़ी में देखना तुम करके तो वो कंड़क्टर की तिर जाएगी पहले यह आरवन ना इसमें क्या लेक है इंशुलेशन की तिर राटू क्या लिक है इंशुलेशन वो टाइपिंग में कलकत बड़ी है जैक लिए या तो एक सवाल देखो एक सवाल लिखो एक किमी लंबे चाल लग का विदूत रोधन पर ती रोध है कि दो मेगा ओम है कि दो सो मेटर कि लंबाई पर कि मैं शोट में लिख रहूं इसलेशन क्या होगा तो पहले ही तो तुमको बताना है यहां पर पांच मेगा ओम होगा है कि जीरो पॉइंट है कि चार मेगा होगा है कि दस मेगा होगा है यह कि वीश मेगा होगा है कि देख लास्ट पॉइंट और बच्छे का इंशुलेशन का वह बात करेंगा है अलागी देखो वह इस फारमले पर सवाल आना बहुत कम जांसे जांश है क्यों कम जांसे इसके पिछे रीजन है कि क्योंकि तुम्हारे को जब तक वह लोग की वेल्यू नहीं देगा ना तब तक तुम लोग सवाल काल भी नहीं कर सकते जैसे अभी जैई वाले पेपर में मता फुड़ी कर तो ली लेकिन उसमें लोग की वेल्यू नहीं मिल रही थी लोग की अगर वेल्यू देता तो अंसर आ जाता अब वेजूंगा एक सवाल देखना फिर उसको बोड़ डेलीट करना पड़ा तीन चार सवाल डेलीट होए थे इसमें कितना आएगा कि दस आएगा ना देखो तुमने काम किया कि लंबाई एक किलोमेटर है और दुबारा तुमको दे दिया 200 मेटर इसका मतलब उसको भी तुम लोग मेटर में जैंस कि रहेंगे तो तुमको एक बात ध्यान में रखना इंशुलेशन में व rudy कि आब आठी और अरवन तो यहां सुझाँ वूल्टा होटा है आटी तुमारे विंखालना मने आरवयन की कितनी न की रोगिए विल्यू कितनी एक मिट किलोमेटर मतला अरो री更ोग कितनी है चाटो के तो कितने बर जाएगा पांच दुनी दूसरा तरीका देखो काम क्या करना है तुमने लंबाई को एक बटा पांच कर दिया कि इंचुलेशन रेजिस्टन्स क्या होगा अब अब जो चीज समझा रहा हूं उसको द्यांसे सुनना देखो तुम्हारे पास देखो एक तो ऐसी सप्लाई होती है सुनौ के बारे में ज्यां से सुनुट घरो अपने बात करेंगे इंकुलेशन की गया माध लेखी टेको एक बात मैंने मधायी थी कि इंसुलेशन ंपर गोल्डेज लिक होती हुद वहमेशा वंस्यों होती है अपने घरोंसे हाँ मैं सप्लाई च twitter कि तुम लोग वेव चेंज गरोगे ना तो यह बदल जाएगा है कि इसाइन की ट्राइंग्लर नेंगे तो चेंज हो जाएगा तुम पता दूंगा तुम को ठीक कि अब डिसी के अंदर जो अर्मस मान रेवरेज मान दुनों क्या होता है यह बराबर होता है ना समझ माई की बाद अब देखें यह इसी पर जो इंचुलेशन वुटाई होगी वो ध्यान में रखना अपने को पता है कि मेक्सिमम लेने तो वी एम जो होता है वह रूट दो इंटू क्या होता है वी आरेमस यह तो तुमारा इसके लिए अजाएगा इसके लिए अब लिए सकते हो तो यहां तो आ जाएगा तो कितना कुणा चाहिए तो रूट दो इंटू क्या जाएगा डिसी पर अगर यह ट्राइंगलर वेव होती तो यहां रूट तीन करना पड़ता हूँ अगर यह स्केर होती तो दुनों बराबर होते है अगर तुम्हारे पास ऐसी वोल्टेज है 220 वोल्ट यह 220 वोल्ट और डीची वीडेच वीशल अगर दूम्हों यहां मोटाई लेरो एक एम्म्म तु इसमें मोटाई की तना लेना पड़ेगा मतला एक पॉइंट चार एक चार यह नहीं कि तुमारे को पॉइंट 41 जोन इतनी एम्म मोटाई बढ़ती है तो पॉइंट 41 प्रसेंटेज में चेंज गरें तो कितना होजेगा इक तारीस प्रसेंट फालतु इंचुलेशन देने के शिक्ता पड़ती है सेम ही वोल्टेज में तो यह एक डिस अडवांटेज कभी तुलना करते हैं तब ज्यान में रखना कि एसी पर इंचुलेशन होता है वो समान वोल्टेज के लिए डिसी की तुलना में रूट दो गु अगर यह तुम्हारे को सब्सक्राइब देगे सब्सक्राइब तो यह रूट दो भाग में आएगा और एक बटा रूट दो की वेल्यू कितनी होती है तो जीरो पोइंट साथ जीरो साथ इंटू क्या करोंगे एसी पर रहे हैं कि इंचुलेशन इसका मतलब अगर मैं इसको प्रसेंटेज में चेंज गरूँगा तो कितना प्रसेंटा जाएगा सतर सतर प्रसेंटा जाएगा यह होगा इसका देखो एससी पर जो इंसुलेशन की मोटाई होगी इसका करेंगे तो 1.4 1.4 एंटो का अगर डीसी पर मोटाई यह होगा पर सेंटेज में चेंज करेंगे तो गुणा 100 मारेंगे जैसे 100 मारेंगे तो कितना जेगा 141 पॉइंट है इसका मतलब सो अगर डीसी में करेंगे तो एसी में 141 कितना परसेंट फाल तो इसी तरीके से डीसी पर जो इंसुलेशन तुम लोग दोगे वो ध्यानमरगना सत्तर पॉइंट साथ परसेंट देना पड़ेगा किस पर इसका मतलब एसी पर तुम्हारे को ज्यादा इंसुलेशन चीए और डीसी पर जिस बंदे को यह बात अब स्टार डेल्टा का भी बता देखो अब अपने बात कि रहेंगे स्टार डेल्टा की कि अग्यों कि देखो तुम्हारे को पता है कि जो स्टार जोता ना स्टार स्टार जोगा वह उसमें द्यान में रखना देखो एक चीज़ द्यान थोड़ा सा इसको देखो कि इंसुलेशन हमेशा इस कंडली पर करते है कि आर वाई बी इसी तरीके से इसको देखो और यहां क्या अब तुम लोगों काम करना है कि यह जो है इसके उपर इंशुलेशन देना है और यहां जब इंशुलेशन देंगे तो इसके उपर एक फेज के बीच में खुड़ी है और एंसुलेशन बोल्टेज़ परी डिपेंड करेगा ये बात लिखेंगे भी इसी तरीकले करेंगें यहां यह यह यहां just नीचे वाली देखोगी तो यह वाई और बीक के बीच में इधर वाली को देखेंगे तो आर और दो फेजों के बीच में तो सोचके बताओ ज्यादा इंसुलेशन किसमें देना पड़ेगा तो सबसे पहले अपने बात करते हैं कि तुम्हारा जो स्टार के दर यह होता है ना है काम कूरते देखों PRES तार के अंदर जो लाइन शोती है वह रूट टीन इंटो होती है इसका निए डेल्टा के लेल्टा यह लाइन वॉल्टेज प्राबर होगी इसका मतलब इसकी जिगह मैं यहां लिख दूँ फेज वोल्टेज किसके लिए डेल्टा वे लिए और यह स्टार में फेज वोल्टेज और फेज ही क्यों लिए क्यों कि एक कुंडली जो जुड़ी होती है न उस पर जो वोल्टेज होगी वह एक फेज वोल्टेज ही माना जा कि तुम्हारा डेल्टा में जो इंचुलेशन होगा ना डेल्टा में इंचुलेशन वो आएगा रूट तीन इंटु गयाएगा तो स्टार में इंचुलेशन दूसरी बात अब देखो इसको तुम लोग करोगे एक पोईंट साथ तीन दो इंटु गयेगा अगर तुमको स्टार में ची तो ये भाग में आएगा एक बटा रूट तीन यही होगा अगर इसको नीचे ले करें तो यह अगर इदर क्या बनेगा एक बटार रूट तीन के वेली बता क्या है पांस साथ साथ इंटु यह एगा इसका मतलब यहां तुम लोग अगर निकालेंगे तो कितना एगा लगबग अधी मुटाई चाहिए तुम्हारे को लगबग्या चाहिए अधी मुटाई तो यह कंसेप्ट दिमाग में गुसा यह नहीं गुसा है तो कितना गुसा है पुरुए एक लाइन और लिखांगा मैं फिर इंचुलेशन खतम हो जाएगा फिर अपने बात करेंगे तोपिक है लेकिन सवाल बहुत काम के बनते हैं एक तो ध्यान में रखना की इंचुलेशन है मोटाई किस बात वुटी में करती है वोल्टेज क्या करती है अब दूसरा ध्यान में रखना वोल्टेज का मान कौन सा होगा अब इस चीज को दोबारा समझो जो चीजे तुमको मैं बताऊंगा बस उसको द्यान में देखो इंसुलेशन क्या होगा कोई कोई भी कंड़क्टर मिटीरियल जोगा उसके उपर तुम लोग क्या करोगे फिर तुम लोग काम क्या करोगे उस एचालक जब तुमने इसको प जीवित नहीं करेंगी निकेज नहीं करेंगी करेंट को तीसरा अपनी प्रोटेक्शन पर दान गरने का काम करेंगे उपरेटर की शुरक्ष्या करेंगी कि ध्यान में आता है कि इंसुलेशन परतिरोध का जब तुम लोग मापन करोगे किसे गरोगे मेगर से मेगर किसका मा इंश्यलेशन का महतना गर रहा है इंश्यलेशना की लंबाई जो शुरूम इंश्यलेशन के मटलॲी किसके नहीं चीटेगा पर प्रती रोड़ी है प्रतिरोद का फार्मुला रखेंगे दूपर पांचार गुणा हो जाएगा नीचे फुल लोड करन्ट आजएगा फिर फार्मुला बढ़ेगा पचास बटा उभगोग बिंदों की फिर फार्मुला बढ़ेगा रो टू पाई लोग आर्टू बटा रवन उसकी कंड़क्टर की खुद की तिर्जय आर्टू जोगा उसकी तिर्जया जोएगी वह इंसुलेशन के साथ में ठीक है फिर ध्यान मिलना कोई भी इंसुलेटिंग मटीरियल होगा उसमें एक तो नमीरोदी होना चाहिए अमल का अमल चार का प्रभाव नहीं होना चाहिए डाइलेक्टरिस्टेंट ज्या फिर देखो एक लिखिए देते हैं और एक द्यान में रखना की केबल की जो धारा वहन चमताज होती है वह 40 डिगरी पर मेजर की जाती है टेंपरेचर पर और जो इसका इंचुलेशन होता है वह बीच डेगरी टेंपरेचर पर नितारित किया जाते है ठीक है मैं दो बात यहां लेकि देता हूं कि फार्मले होगे इंचुलेशन की तुलना डिसी पर रूट दो गुणा चीए ऐसी पर और उसमें रूट तीन गुणा चीए डेल्टा में ठीक है एक लाइन माले की देता हूं यहां पर देखो पांच पांच दिकी दिए जाए यह तो यह बना इंसलेशन का पार्ट ताओ मिलेंगे नेक्स्ट शेशन में तब तक की लिए धन्यवाद जहिन जय बारत